कांगड़ा जिले में 3000 मीटर से ऊपर की सभी ट्रैकिंग गतिविधियों को आगामी आदेश तक पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है। साथ ही खराब मौसम को देखते हुए जिले में ट्रैकिंग गतिविधियों को लेकर विशेष हिदायतें भी जारी की गई है। वहीं करेरी, त्रिउंड और आदि हिमानी चामुंडा मार्गों पर ट्रैकिंग की अनुमति के लिए पुलिस अधीक्षक कांगड़ा के कार्यालय से पूर्व अनुमति के प्राप्त करना अनिवार्य होगा और इसके लिए कार्यान्वयन के लिए पुलिस अधीक्षक कांगड़ा से कार्यालय में प्राप्त संख्या में पुलिसकर्मी तैनात करने को कहा गया है। एसपी कांगड़ा डॉक्टर खुशहाल शर्मा ने बताया कि जिला पर्यटन अधिकारी को कांगड़ा जिले के पर्यटन व्यवसाय से जुड़े समस्त हितधारकों को उनके वहां ठहरने वाले सभी पर्यटकों को ट्रैकिंग गतिविधियों की पाबंदियों से अवगत कराने के निर्देश देने को कहा है। सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए गए हैं। एएसपी कांगड़ा ने बताया कि आदेश का उल्लंघन करने वाले व्यक्ति पर आईपीसी की धारा 188 तथा आपदा प्रबंधन एक्ट 2005 की धारा इक्यावन से 60 के तहत कार्रवाई की जाएगी।
पर्यटकों के लिए प्रशासन ने गाइडलाइन जारी की है और जैसे कि आपको पता है कि पिछले वर्ष भी कुछ घटनाएँ घटी थी जिसमें कि हमने कुछ जवान जो अपने युवा पीढ़ी के लोग हैं उनको हमने खोया था। तो हम चाहते हैं कि चाहे स्थानीय व्यक्ति हो, चाहे स्थानीय युवा हो, चाहे पर्यटक हों बाहर से आने वाले, हम यही एडवाइस करेंगे कि आप इन दिनों में अभी किसी प्रकार की ट्रैकिंग ना करें, हाइकिंग ना करें। आप बिना बतलाए और बिना किसी गाइडेंस के अपने जो हमारा रिहायशी इलाका है उस इलाके से ऊपर जंगल की ओर ना जाएं। एक तो जंगली जानवर नीचे आ जाते हैं, उनका खतरा रहता है, और दूसरा ये जो पहाड़ हैं, जो बर्फ़ है और जो पहाड़ी एरिया है उसमें स्लाइड्स, लैंडस्लाइड्स वगैरह भी होते हैं, फिसलने का डर रहता है और ऐसे में हादसे हो जाते हैं। तो हमारी एडवाइस ये है कि ट्रैकिंग पे पूर्णतः प्रतिबंध है, किसी प्रकार की ट्रैकिंग जो है वो अलाउ नहीं की जाएगी और इसमें सबको अपने आप सावधानी बरतने की आवश्यकता है। हम एडवाइस कर सकते हैं, जिला पुलिस, जिला प्रशासन एडवाइस कर सकता है कि आप ना जाएं। अगर फिर भी कोई जाता है तो उसके जिम्मेदार वो स्वयं होगा। कार्रवाई नोटिफिकेशन हुई है डीसी की, तो एक सौ अठासी आईपीसी में जो है वो उनके खिलाफ एफआईआर हो सकती है। अगर कोई व्यक्ति किसी वन फोर्टी फोर की नोटिफिकेशन के अगेंस्ट कोई कार्रवाई करता है या कंप्लाई नहीं करता है तो उसके खिलाफ धारा एक सौ अठासी आईपीसी में मामला दर्ज हो सकता है।
धर्मशाला से राहुल चावला की रिपोर्ट।